पोषण ट्रैकर ऐप में चार ऐसे महत्वपूर्ण काम जो हर anganbadi सेविका को हर महीने कंप्लीट करने हैं। जैसा कि आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे चारों ऐसे महत्वपूर्ण काम जो आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये काम करना। अगर आप लोग ये चारों काम नहीं करते हैं तो आपको प्रोत्साहन राशि नहीं मिल पाएगी। तो आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक ज़रूर देख लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। मैं रितेश शर्मा स्वागत करते हैं आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। तो जैसा कि आप लोगों को पोषण ट्रैकर ऐप को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद सबसे महत्वपूर्ण काम यहाँ पे आपको दिखा देते हैं। जैसे कि यहाँ पे जो थ्री डॉट का आइकॉन आप लोग देख रहे हैं, सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा घटनाएँ। जैसे कि यहाँ पे घटनाएँ वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पे चार मॉड्यूल ओपन होके आ जाएंगे। तो चारों मॉड्यूल में से आपको इसमें दो मॉड्यूल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये दोनों मॉड्यूल को भरना। जैसा कि ये V VHSND वाला जो मॉड्यूल है, इसमें आपको टीकाकरण की एंट्री करनी होती है, यानी कि जिस मंथ आपके anganbadi केंद्र पे टीकाकरण होता है उस मंथ का डेट आपको यहाँ पे डाल देना है। ठीक है, इसको आप लोग कंप्लीट ज़रूर कर लीजिएगा। जो भी anganbadi बहनें अभी तक इसको कंप्लीट नहीं की हैं वो अपना यहाँ पे डेट डालेंगी। पहले हाँ पे सिलेक्ट करना है, एक ऑप्शन आएगा हाँ, उस पर सिलेक्ट करने के बाद एक डेट डालने का ऑप्शन आएगा। आप आप लोग जिस डेट को अपने anganbadi केंद्र पे टीकाकरण किए होंगे तो उसका डेट यहाँ पे डाल के आप लोग सबमिट कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आता है दूसरा नंबर में CBE, यानी कि कम्युनिटी बेस्ड इवेंट। ये कार्यक्रम भी काफ़ी इम्पोर्टेंट होता है। यहाँ पे चार आपको ऐसे कार्यक्रम देखने को मिलेंगे, लेकिन आपको यहाँ पे सिर्फ दो ही जो इवेंट है वो आप लोगों को करना है। जैसे कि कई anganbadi सेविकाएं पूछ रही थी सुपोषण दिवस की एंट्री कैसे करनी है, तो सुपोषण दिवस का एंट्री करने का अभी इसमें कोई भी ऑप्शन नहीं आया है। सुपोषण दिवस की एंट्री करने के लिए शायद कभी अपडेट आए तो उसके बारे में हम आपको उस अपडेट में ज़रूर बताएंगे, लेकिन फ़िलहाल यहाँ पे आप सुपोषण दिवस की एंट्री नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे सिर्फ आप गोद भराई दिवस और अन्नप्राशन दिवस का ही एंट्री कर पाएंगे। तो आप लोग सात तारीख को गोद भराई दिवस किए होंगे तो गोद भराई दिवस का एंट्री आपको कर लेना है, और उन्नीस तारीख को अन्नप्राशन दिवस होता है तो आप लोग उन्नीस तारीख का डेट डाल के अन्नप्राशन दिवस का एंट्री ज़रूर कर लें। कभी-कभी क्या होता है, उन्नीस तारीख को अन्नप्राशन दिवस पड़ता है लेकिन उस दिन संडे होता है, तो उन्नीस तारीख को नहीं करके आप लोग बीस तारीख को करते हैं, तो उस दौरान आप लोग यहाँ पे उसका डेट अलग से बीस तारीख को डाल के सबमिट कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद चलिए हम आपको यहाँ पे तीसरे मॉड्यूल के बारे में जानकारी देते हैं। तीसरा मॉड्यूल कौन सा है? जैसा कि तीसरा मॉड्यूल जो है वो T H R. T H R करना काफ़ी इम्पोर्टेंट होता है। जितने भी आप लोग लाभुक को THR देते हैं, जैसे गर्भवती महिला, धात्री महिला, और इनको नहीं देते हैं क्योंकि इनके माता को THR दे देते हैं। और यहाँ पे जो छः माह से तीन साल वाले बच्चे हैं इनको हम लोग THR देते हैं। तो इनकी THR की एंट्री आप लोगों को ज़रूर कर लेनी है। जैसे कि जब भी आप लोग THR करेंगे, इस माह का जब आप लोग का THR पड़ेगा उसके बाद आप लोग यहाँ पे उस बच्चे के, उस लाभार्थी की कैटेगरी के थ्री डॉट में क्लिक करना है। जैसा कि यहाँ पे आपको थ्री डॉट का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा add growth and nutrition details, तो आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है। ठीक है, उसके बाद एक पेज ओपन होके आ जाएगा। यहाँ पे आपको पोषक आपूर्ति वाले पे क्लिक कर देना है। पोषक आपूर्ति वाले पे क्लिक करने के बाद क्या आपको कोई पोषक आपूर्ति दी गई है, तो उस बच्चे को कोई पोषक आपूर्ति दी गई है, जैसे कि आयरन की गोली, विटामिन, कैल्शियम, फॉलिक एसिड, जो भी पोषक आपूर्ति दी गई है उसको यहाँ पे इस बॉक्स में क्लिक करके आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है। फिर उसके बाद नीचे आपका आता है पोषक हस्तक्षेप, तो यहाँ पे आप लोग ध्यान से समझिएगा। जैसे कि यहाँ पे जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पोषक हस्तक्षेप का ऑप्शन खुल के आ जाएगा। और यहाँ पे बच्चों की कैटेगरी है तीन से छः साल वाली, तो यहाँ पे पूछ रहा है is the child on solid food, यानी कि बच, क्या बच्चा ठोस आहार पे है, तो हाँ छः माह के बाद बच्चे को ठोस आहार पे रखा जाता है। यहाँ पे आपको हाँ वाले पे क्लिक कर देना है। और जैसे कि यहाँ पे टेक होम राशन का ऑप्शन दिया गया है, तो THR जब भी आप लोग कीजिएगा तो यहाँ पे टेक होम राशन वाले पे क्लिक करके जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा यहाँ पे THR भरने के लिए कि कितने दिनों के लिए उस बच्चे को THR दिया जा रहा है। तो यहाँ पे 25 दिनों के लिए THR दिया जाता है, तो यहाँ पे आपको 25 दिनों की संख्या लिख देनी है। और यहाँ पे एक ऑप्शन आता है अतिरिक्त भोजन अनुपूरक सप्लीमेंट, यानी कि कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जो अति कुपोषित होते हैं, उनको अलग से कोई सप्लीमेंट दिए जाता है, यानी कि उनको अलग से कोई भोजन दिया जाता है। तो उस कंडीशन में यहाँ पे आपको इस पर क्लिक करके और उसके बाद यहाँ पे पूछ रहा है हीमोग्लोबिन, तो यहाँ पे लिखा गया है हीमोग्लोबिन पाँच से तीस ग्राम पर डीएल के बीच होना चाहिए। तो आप यहाँ पे पाँच से तीस ग्राम के बीच में जो भी हीमोग्लोबिन का आ, संख्या है वो आप यहाँ पे दर्ज कर सकते हैं। उसके बाद नीचे यहाँ पे पूछ रहा है आप किस प्रकार की स्वास्थ्य सेवा प्राप्त कर रहे हैं, जैसे कि वो बच्चा कोई स्वास्थ्य सेवा प्राप्त कर रहा है, एलोपैथ, होम्योपैथ, आयुष, जो कोई भी स्वास्थ्य सेवा प्राप्त कर रहा है उसको यहाँ पे बॉक्स में चेक मार्क लगा देना है और यहाँ पे आपको सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस प्रकार से आपका ये तीसरा काम कंप्लीट हो जाएगा। सभी बच्चों का यहाँ पे आपको THR देने के बाद, जैसे कि आधार वेरीफाई होने के बाद ही बच्चों को THR का जो ऑप्शन है वो खुल रहा है। तो जितने भी बच्चों का आप लोगों ने आधार वेरीफाई किया है उनको आप लोग THR का जो फॉर्म है वो अवश्य भर लें। और जैसा कि अब जो लास्ट पॉइंट है, जैसे कि चौथा जो पॉइंट है वो GROWTH MONITORING का है। तो सभी बच्चों का GROWTH MONITORING आप लोग हर एक महीना ज़रूर कर लें, क्योंकि आप लोग GROWTH MONITORING नहीं करेंगे तो बच्चे के विकास की पहचान नहीं जा सकती है। तो बच्चे के विकास के लिए आपको ये जो कैटेगरी दिख रही है जीरो से छः मंथ वाली और छः मंथ से तीन ईयर्स वाली, इन बच्चों का हर मंथ आपको यहाँ पे GROWTH MONITORING करना काफ़ी ज़रूरी है। और जो यहाँ पे तीन से छः साल वाले बच्चे हैं उनको हर तीन माह पे उनका GROWTH MONITORING करना काफ़ी ज़रूरी है। जैसे कि यहाँ पे जीरो से छः माह वाले बच्चों की कैटेगरी को ओपन करेंगे और यहाँ पे थ्री डॉट में आ जाएंगे। आने के बाद यहाँ पे आपको नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा विकास की निगरानी GROWTH MONITORING, तो आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद तो आपको यहाँ पे हर महीने बच्चे का हाइट और वेट अपने anganbadi केंद्र पे मापने के बाद यहाँ पे जो भी हाइट वेट है उसको भर के यहाँ पे आपको सबमिट कर देना है। तो इस प्रकार से जितने भी बच्चे हैं यहाँ पे जीरो से लेके तीन इयर्स तक के उन सभी बच्चों का हर महीने GROWTH MONITORING आपको कंप्लीट कर लेने हैं। और हाँ, एक और इम्पोर्टेंट काम, जैसा कि यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं होम विजिट यानी गृह भ्रमण, तो गृह भ्रमण भी आपको कम से कम महीने में साठ प्रतिशत कंप्लीट ज़रूर करने हैं। जैसे कि icds विभाग की ओर से जो लेटर जारी किया गया था तो उसमें कम से कम एक गर्भवती महिला, एक धात्री महिला और दो ऐसे बच्चे जो दो वर्ष से कम हो, यानी कि टोटल मिला के प्रतिदिन आपको चार गृह भ्रमण करने हैं और पच्चीस दिनों तक जैसा कि आप लोग करते हैं तो टोटल मिला के सौ गृह भ्रमण आपको हर महीने कंप्लीट करने हैं। इससे ज़्यादा भी आप लोगों को करने हैं, जैसे कि आपको आज के लिए जो डेटा है इसमें जितने भी लाभार्थी आते हैं उनका आपको तो गृह भ्रमण करना ही है, यानी कि टोटल मिला के आपको सौ गृह भ्रमण हर महीने में कंप्लीट करने हैं। तो इस प्रकार से ये थी जानकारी। अगर आप लोगों को ये जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हो सके तो इस वीडियो को और भी anganbadi बहनों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। और आप लोगों को इस वीडियो से रिगार्डिंग कोई भी मन में सवाल या सुझाव हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।